नमस्कार बच्चों। तो हम लोगों ने टाइप फर्स्ट कर लिया था linear equation of two variable के। हम लोगों ने एलिमिनेशन मेथड का टाइप फर्स्ट किया था, जिसमें हमने दो तीन क्वेश्चन किए थे। अब मैं थोड़ा सा अपग्रेड करूँगा क्वेश्चन को और आगे बढ़ूँगा। जैसे एक क्वेश्चन आपके सामने ले रहा हूँ मैं, ठीक है? हाँ जी, क्वेश्चन ले रहा हूँ टाइप फर्स्ट का ही, थोड़ा अपग्रेडेड क्वेश्चन है। मान लीजिए two x plus three y is equal to is equal to is equal to eighteen, ठीक है? और अगला लेता हूँ मैं three x minus four y is equal to minus seven, minus seven. तो बताइए कि हाँ जी आंसर क्या आएगा? तो बताइए कि इसका आंसर क्या आएगा x और y का। तो बच्चों देखो अपग्रेड क्या हुआ है, अपग्रेड क्या हुआ है। अब तक जो हम क्वेश्चन कर रहे थे वो direct x plus y x minus y हो रहा था, यही था ना। देखो क्वेश्चन अभी भी वही है, प्लस माइनस अभी भी बीच में है, प्लस माइनस अभी भी बीच में है, बस फर्क ये हुआ है कि x और y के साथ डिजिट्स आ गई हैं, x और y के साथ क्या आ गई हैं, डिजिट्स आ गई हैं। तो बच्चों ऐसी सिचुएशन में क्या चीज करें और कैसे करें, ठीक है, तो ध्यान से सुनना जरा। हाँ जी, पहली बात मैंने आपको क्या बताया है, सबसे पहले अगर आपके पास बीच में प्लस और माइनस है, अगर आपके पास बीच में प्लस और माइनस है तो आपके लिए एक काम आसान हो जाता है। क्या? क्या आपको साइन चेंज करने की जरूरत नहीं है, आपका सिर्फ क्या काम रह जाता है, आपको कंटेंट बराबर करना है। या तो एक्स वालों को बराबर कर दो या तो वाई वालों को बराबर। देखो मेरी बात को ध्यान से सुनना, पहले मैं क्या समझाना चाह रहा हूं बच्चों। जब आप x प्लस वाई और x माइनस वाई वाला काम कर रहे थे तो आप क्या कर रहे थे भाई, ना ही x को बराबर करते थे ना ही y को। क्यों? क्योंकि ये तो पहले से ही बराबर है, बस आपने देखा साइन अपोजिट है काट दिया, ऐसे ही कर रहे थे। लेकिन बच्चों अब ऐसे नहीं करना है, कटेगा अब भी, लेकिन फर्क क्या आएगा कि आपको किसी एक चीज को बराबर करना होगा, या तो x वालों को बराबर कर लो या तो y वाले को। अब मैटर ये करता कि करे किसको, तो जिस मर्जी को कर लो कोई फर्क नहीं पड़ता, जो डिजिट आपको आसान लगे उसे करो। जैसे बच्चों मान लो अगर मैं x वाले को बराबर करना चाहता हूं, मान लो, तो मैं पता क्या करूँगा, एक ऐसे यहाँ ब्रैकेट बनाऊँगा, और मैं x वाले को क्यों बराबर करना चाहता हूं, क्योंकि x वाले के साथ में जो डिजिट है वो छोटी है और y वाले के साथ में जो डिजिट है वो थोड़ी बड़ी है, क्योंकि छोटी डिजिट से मल्टीप्लाई करने पे क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाता है और बड़ी डिजिट से मल्टीप्लाई करने पे क्वेश्चन सॉल्व होगा उसमें भी, लेकिन कैलकुलेशन थोड़ी बढ़ जाती है। तो बच्चों कुछ नहीं, अब देखो x के पास यहाँ टू है यहाँ थ्री है, हमें बराबर करना है इसे, क्या करना है, बराबर। तो बराबर कैसे कर सकते हैं भाई, बराबर कैसे कर सकते हैं? अब एक बात बताओ, एक सीधा सा सिंपल सा है कि भाई ये एक पर्सन है ए, और ये एक पर्सन है बी। अगर इसके पास भाई दो रुपए दो रुपए हैं और इसके पास भाई तीन रुपए हैं, तो इन दोनों को कौन कौन सी डिजिट से मल्टीप्लाई करें कि इनके पास बराबर रुपए आ जाए? तो आप बोलोगे भाई इसको तीन से कर दो तो छह आ जाएगा, इसको दो से कर दो तो छह आ जाएगा, यही बोलोगे ना? मैंने देखो बोला क्या है, कौन सी डिजिट से मल्टीप्लाई कर दें तो ये दोनों आपस में बराबर हो जाएँगे। तो आपने किया क्या, इसका जो थ्री था उससे इसको मल्टीप्लाई किया, हो गया बराबर। इसका जो टू था उसको इससे मल्टीप्लाई किया, देखो हो गए दोनों बराबर। तो बस एलिमिनेशन मेथड यही कहता है कि भाई जब हमें दो चीजों को आपस में बराबर करना होता है तो हम एक सिंपल सा काम करते हैं कि भाई अगर मान लो हम x को कर रहे हैं या हम y को कर रहे हैं, जिसको भी कर रहे हैं कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर मान लीजिए मैं x को बराबर कर रहा हूं तो पता है क्या करूंगा, नीचे वाले का थ्री, नीचे वाले का थ्री इस पूरे ऊपर वाले से मल्टीप्लाई करेंगे और इस ऊपर वाले का टू इस पूरे नीचे वाले से मल्टीप्लाई करेंगे। ध्यान से सुन लो क्या बताया मैंने, क्या बताया मैंने कि बच्चों नीचे वाले का थ्री इस पूरे ऊपर वाले से मल्टीप्लाई करेंगे और ऊपर वाले का टू नीचे पूरे वाले से मल्टीप्लाई करेंगे। क्यों करेंगे? ताकि भाई आसानी से ये बराबर हो जाए। तो चलो मल्टीप्लाई करो, पहले तीन को दो से करो तो थ्री टू जा सिक्स। अब ऐसा नहीं सिर्फ इससे करके छोड़ दिया, जब इससे कर रहे हो तो इससे भी करेंगे, क्यों? पूरे से कर रहे हैं, तीन तिया नौ वाई, फिर इससे भी करेंगे अठारह तिया चौवन, ठीक है। फिर अब दो को इससे करेंगे तो देखो तीन दूनी छह एक्स, बीच में माइनस, दो को इससे करेंगे चार दूनी आठ वाई, फिर इससे करेंगे सात दूनी माइनस का चौदह। हाँ भाई साइन तो पहले से ही अपोजिट है, साइन तो पहले से ही अपोजिट है, लेकिन समस्या क्या आती है, समस्या क्या आती है, समस्या ये आती है बच्चों कि हमने बराबर किसको किया, एक्स को किया, हमने बराबर किसको किया, एक्स को किया। तो ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना पड़ता है, साइन चेंज। हमें क्या करना पड़ता है, साइन चेंज। तो देखो यहाँ पे आप, अब ये किसका, ये सिक्स एक्स जो है किसका है, प्लस का, तो इसे कर दो माइनस का। एट किसका है, माइनस का, तो इसे कर दो प्लस का। फोर्टीन किसका है, माइनस का, तो इसे कर दो प्लस का। अब देखो ये प्लस ये माइनस कट गया, नौ और आठ कितने होते हैं जल्दी बोलो भाई, सत्रह वाई। हाँ भाई चौवन, और ये देखो माइनस की जगह किसका हो गया, प्लस का, तो चौवन और चौदह कितना हो गया, अड़सठ। तो बच्चों ये देखो, हाँ जी सत्रह यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहा है, यहाँ पर आके डिवाइड करेगा, तो सत्रह एकम सत्रह, सत्रह चौक अड़सठ। अब ये मत बोलना कि हमें टेबल ही नहीं आती, तो भाई टेबल नहीं आती तो रट्टा मारो, ठीक है, पहाड़े याद करो खूब सारे, ठीक है। अब ये मत बोलना कि भाई हम टेबल याद नहीं कर सकते, हमारी मजबूरी है, तो भैया कुछ भी मजबूरी है वो खुद समझो, ठीक है, टेबल तो याद करनी ही पड़ेगी, ठीक है, हमें कैसे पता चलेगा कैसे कटेगा, तो भाई टेबल याद करो, ठीक है। तो y बराबर क्या हो गया, फोर। नाउ अब भाई y आ गया तो अब आपको पता ही है ये इक्वेशन फर्स्ट है, ये इक्वेशन फर्स्ट है, ये इक्वेशन सेकंड है, किसी में भी पुट कर दो। Put y in equation first, first equation क्या है, two x plus three Y बराबर अट्ठारह। तो टू एक्स कितना है नहीं पता, y कितना है फोर, अट्ठारह, टू एक्स चार तिया बारह बराबर अट्ठारह। हाँ जी, प्लस का ट्वेल्व उधर जाके माइनस सिक्स, और टू यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, यहां पर आके डिवाइड, कैंसिल आउट थ्री, तो x की वैल्यू क्या आ गई थ्री, x की वैल्यू क्या आ गई थ्री। ठीक है, तो ये तो वो सिचुएशन है जब मैंने x को बराबर कर दिया, लेकिन अगर मान लो मैं y को बराबर करता तो क्या होता। ठीक है, वो भी सीखो, लगे हाथ लगे हाथ वो भी सीखो। ठीक है, अगर मान लीजिए कि भाई मैं, भाई मैं क्या चाहता हूं कि भाई मैं अपोजिट साइन वालों को बराबर करूं, क्यों? क्योंकि मैं माइनस प्लस का झंझट नहीं चाहता। तो ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं, हम भाई y को बराबर करना चाहते हैं, क्यों? क्योंकि इसका साइन अपोजिट है, तो चार को इससे करो और तीन को इससे करो। अगर y को बराबर कर रहे हो तो y वाले डिजिट आगे पीछे करेंगे, अगर x को बराबर कर रहे हो तो x के डिजिट आगे पीछे करेंगे। ठीक है, तो चलो मल्टीप्लाई करो, चार को दो से आठ एक्स, चार को तीन से बारह वाई, अठारह को चार से बहत्तर, तीन को तीन से नौ एक्स, तीन को चार से बारह वाई, सात को तीन से माइनस इक्कीस। अब देखो हमने बराबर किसको किया है, y को, और y के साइन तो पहले से ही अपोजिट है, तो साइन चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो ये कट गया, आठ और नौ सत्रह एक्स, बहत्तर में से इक्कीस गया इक्यावन। ठीक है, तो बचा क्या एक्स इक्यावन बटा सत्रह, सत्रह है मल्टीप्लाई, यहां डिवाइड, सत्रह एकम सत्रह, सत्रह तिया इक्यावन, एक्स की वैल्यू तीन। अब इसके बाद आप जानते ही हो सेम केस, ठीक है, पुट कर दो, put x in equation first. तो इक्वेशन फर्स्ट क्या है, two x plus three Y अठारह, टू एक्स की वैल्यू थ्री, हाँ जी, तीन दूनी छह, भाई छह उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस, तो कितना बन गया ये बारह, तीन यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, यहां आके डिवाइड करेगा, कट गया चार, y की वैल्यू चार। तो मैंने देखो, अगर आप देखोगे तो भाई वैल्यू अभी भी सेम आ रही है। तो बच्चों आप बराबर किसी को भी करो, मैं यही दिखाना चाह रहा था आपको कि आप इक्वल ना किसी को भी करो, चाहे x को करो चाहे y को करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। बस एक बात का ध्यान रखना, वो बातें क्या हैं? पहली बात यह है कि बच्चों अगर आप, अगर आप भाई अपोजिट साइन के अलावा किसी को भी बराबर करते हो, मेरी बात को ध्यान से सुनना, अगर आप अपोजिट साइन के अलावा किसी को भी बराबर करते हो तो आपको साइन चेंज करने पड़ेंगे, और अगर आप अपोजिट साइन वाले को ही बराबर करते हो, अगर आप अपोजिट साइन वाले को ही बराबर करते हो तो साइन चेंज करने की जरूरत नहीं है। अब जौन सा मेथड आपको अच्छा लगे वो मेथड आप कीजिए, ठीक है। फिर मैं एक क्वेश्चन और करा रहा हूं, तो जल्दी से इसको वीडियो पॉज करके नोट कर लो बच्चों, ठीक है। फिर मैं आपको एक क्वेश्चन और कराता हूं। चलो, तो आप लोगों ने वीडियो पॉज करके ये नोट कर लिया होगा। अब मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूं, ठीक है, और इस क्वेश्चन को देने के बाद सभी बच्चे इस वीडियो को पॉज करेंगे और अपने से सॉल्व करके दिखाएँगे। मेरी बात को ध्यान से सुनना सभी बच्चे ना, देखो मैं तो एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करवाऊँगा, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि आपको भी आना चाहिए, ठीक है, ए, आपको भी एक एक क्वेश्चन आपको क्लियर होना चाहिए। तो आप क्या करेंगे, समझ रहे हो कि मैंने जैसे करा दिया यहाँ पे क्वेश्चन, अब यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन लिखते ही एक वीडियो पॉज कर देंगे आप सभी, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा five x minus eight y is equal to eight ज्यादा हो जाएगा, सेवन ले लेता हूँ, है ना। तो ये बन जाएगा सिक्स, और ये है, ये आ जाएगा six x plus two y, तो सिक्स एक्स कितना हो जाएगा, सिक्स एक्स और टू वाई कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट। चलो सॉल्व करके दिखाना मुझे, ये वीडियो पॉज करो और सॉल्व करो। चलिए, तो वीडियो पॉज करने के बाद आपने ये सॉल्व कर लिया होगा, ठीक है। वीडियो पॉज करने के बाद आपने ये सॉल्व कर लिया होगा, तो अब सॉल्व करके दिखाता हूँ मैं। तो बच्चों देखो मैंने क्या बताया भाई, मेरे लिए तो यही आसान है ना, जो अपोजिट साइन होगा मैं तो उसको बराबर करूँगा, ठीक है। तो चलिए बराबर करते हैं भाई। भाई इधर का टू इधर से मल्टीप्लाई, इधर का सेवन इधर से मल्टीप्लाई। अच्छा आप कहीं माइनस मत उठा लेना, सिर्फ डिजिट उठानी है। अच्छा दो को पाँच से करेंगे दस एक्स, दो को सात से करेंगे चौदह वाई, छह को दो से करेंगे बारह, सात को करेंगे हाँ भाई सात छह बयालीस एक्स, सात दूनी चौदह वाई, और अट्ठाईस सत्ते कितना होगा एक सौ चालीस और छप्पन एक सौ छियानवे, वन नाइनटी सिक्स, ठीक है। आपको टेबल आनी चाहिए, ठीक है। अब पहले से अपोजिट है, काट दो, बयालीस और दस, हाँ जी बावन एक्स, एक सौ छियानवे और बारह कितने होते हैं दो सौ आठ, नहीं नहीं आ, कितने हो गए, हाँ दो सौ आठ हो जाएँगे ना, दो सौ आठ, तो कटेगा, कटेगा, हम्म, हाँ कट जाएगा, कट जाएगा। बावन ये रहा, बावन यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, बावन यहाँ पर आके मल्टीप्लाई कर रहा है, यहाँ आके डिवाइड करेगा, बावन एकम बावन, बावन चौके दो सौ आठ, ठीक है। तो x की वैल्यू कितनी आ गई? चार। X की वैल्यू कितनी आ गई? चार। और अगर ऐसे नहीं आ रहा तो आप उससे भी काट सकते हो, थर्टीन से भी कट जाएगा ये, ठीक है, थर्टीन से भी कट जाएगा, काट के दिखाऊं, थर्टीन से भी कट जाएगा, थर्टीन फोर जा, थर्टीन वन जा, थर्टीन सिक्स जा, फोर फोर जा, ठीक है। तो जैसे मर्जी कर सकते हो यार, वो तो मेरे को, चलो मेरे को तो टेबल आते हैं काफी सारे तो मुझे याद है, ठीक है। चलो तो x की वैल्यू आ गई, तो अब पुट x इन इक्वेशन, किसी में भी रख दो, तुम्हारी मर्जी है, फर्स्ट में रख दो, five x minus seven y is equal to six, तो फाइव एक्स की वैल्यू कितनी है? Four, seven y is equal to six, पांच चौके बीस, माइनस वाली चीज यहां पर आके, ये सॉरी प्लस वाली चीज यहां पर आके माइनस, और माइनस वाली चीज वहां जाके प्लस, बीस में से छह गया चौदह, सात वाई, हाँ जी, सेवन यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड करेगा, सेवन से कट जाएगा टू, तो y की वैल्यू कितनी आ गई? टू, और x की वैल्यू कितनी आ गई? फोर। जितने बच्चों के लिए का ये आंसर आया वो अपने लिए ताली बजा लें और मेरी तरफ से एक रुपए की टॉफी खा लें, और जिनका नहीं आया तो भाई वो क्यों नहीं आया वो सोचें कि आखिरकार हमने क्या गलती करी जिसकी वजह से हमारा ये नहीं आया, ठीक है। ये क्लियर हो गया सभी को? ठीक, चलो अब हम आते हैं टाइप टू पे। टाइप फर्स्ट तो आप समझ गए होंगे, अब हम टाइप टू पर आते हैं, ठीक है, टाइप टू पर आते हैं। अच्छा, टाइप वन में हमने क्या देखा? टाइप वन में हमने देखा कि कोई ना कोई एक x या y का साइन जो था वो अपोजिट था, किसी ना किसी एक का साइन क्या था? अपोजिट था। लेकिन अब की बार ना आपको दोनों साइन सेम मिलेंगे, अब की बार आपको दोनों साइन क्या मिलेंगे? सेम मिलेंगे। जैसे टाइप टू, टाइप टू करेंगे, जैसे मान लीजिए आ गया two x plus four y is equal to six, नहीं is equal to, is equal to six नहीं लेंगे, दस, ठीक है, और इसका seven x plus three y, ठीक है, तेरह, ये आ गया बच्चों। तो कह रहा बताओ कि भाई हम कैसे इसको करें, x और y का आंसर क्या निकालें। तो बच्चों निकाल लेंगे। देखो अब तक क्या चल रहा था कि भाई बीच वाले में साइन अपोजिट थे, लेकिन अब साइन क्या है? सेम है, प्लस आ गया, और जरूरी नहीं है प्लस, माइनस भी आ सकता है, ठीक है, दोनों आ सकते हैं। अब ऐसी सिचुएशन में बराबर करना है तो मैंने तो आपको बता ही रखा है यार क्या करना है, जोन सी डिजिट छोटी लगे उसको बराबर कर लो। हाँ भाई किसे बराबर करना चाहते हो, एक्स को या वाई को? तो कुछ बच्चे बोल रहे होंगे एक्स को करो, कुछ बच्चे कह रहे होंगे वाई को करो। तो मान लो मैंने एक्स को बराबर कर दिया, फॉर एग्जाम्पल मैंने एक्स को बराबर कर दिया, तो कैसे करेंगे? एक्स वाला सात इधर ले जाएंगे, एक्स वाला दो इधर ले आएंगे, सात को दो से करेंगे चौदह एक्स, सात को चार से करेंगे अट्ठाईस वाई, सात को दस से करेंगे सत्तर, सात को इससे करेंगे चौदह एक्स, तीन को दो से करेंगे छह वाई, और तेरह को दो से करेंगे छब्बीस। हो गया मल्टीप्लाई। अब देखो मैंने क्या बताया था, ऐसी सिचुएशन में साइन सबका चेंज करना पड़ता है। जब सबका साइन सेम हो या भाई एक जैसा हो तो भाई हमें क्या करना पड़ता है, साइन को चेंज करना पड़ता है। देखो, और हाँ ये मत देखना ऊपर वाले और नीचे वाले, ये नहीं, एक्स वाले का साइन सेम है, वाई वाले का साइन सेम है और इधर वाले का साइन सेम है, तो चेंज करो, माइनस माइनस माइनस, भाई कट गया ये, 28 में 6 गए, जल्दी बोलो 22 वाई, हाँ भाई 70 में 26 गए, कितने बचे जल्दी बोलो 44। तो भाई वाई 22 इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड, 22 दूनी 44, वाई की वैल्यू 2, ठीक है। अब क्या करोगे, put y in equation first, ठीक है, जैसे two x plus four y बराबर दस, two x plus four y की वैल्यू टू, चार दूनी आठ, दस, हाँ जी, तो टू एक्स दस माइनस आठ कितना आ गया, दो, दो से दो कट गया, एक्स की वैल्यू कितनी आई वन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, वन आ गई, कितनी आ गई वन। जल्दी नोट करो, एक क्वेश्चन और देता हूं, जल्दी नोट करो, फटाफट नोट। तो देखिए बच्चों ये अब हो गया होगा ये वाला क्वेश्चन, है ना। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, एक दो क्वेश्चन और कराता हूं अभी मैं आपको, ठीक है। अभी तो आज तो मैं टाइप टू ही कराऊंगा, कल से वर्ड प्रॉब्लम यानी नेक्स्ट क्लास से हम लोग वर्ड प्रॉब्लम शुरू करेंगे, ठीक है। अभी तो चलने दो इसे, बहुत सारी प्रैक्टिस करा दूंगा आपकी मैं। अच्छा, अब जैसे मान लो आप एक क्वेश्चन ले लेते हैं, क्या क्वेश्चन ले लेते हैं, मान लीजिए ले, ले लिया हमने five x minus three y is equal to क्या ले लें भाई, कितना आ गया सिक्सटीन, ठीक है, क्या आ गया सिक्सटीन, ठीक। और क्या ले लेते हैं, eight x minus minus five y minus five y और यह आ जाएगा यहाँ पे पंद्रह। चलो भाई जल्दी से वीडियो पॉज करके सॉल्व करके दिखा दो मुझे फुर्ती से, सभी बच्चे बिल्कुल प्यार से कर रहे होंगे। चलिए कई बच्चों ने वीडियो पॉज करके इसको सॉल्व कर लिया होगा, मैं उम्मीद करता हूं। तो चलिए अब सॉल्व करते हैं। अच्छा, अब आप देख रहे होंगे यहाँ पे x का साइन सेम है, y का साइन सेम है और इस वाले का भी साइन सेम है, ठीक है। अब ये मत कहना कि सर ये देखना क्या हो गया, आपने तो कहा था साइन सेम, तो साइन सेम मतलब सेम कंटेंट का। अगर x वाले हैं तो x वालों का ही रहेगा, y वाले हैं तो y वालों का रहेगा, और डिजिट वाले हैं तो डिजिट वालों का सेम, ठीक है। और अपोजिट है तब तो मैंने सिखाई दिया अपोजिट में तो, ठीक है। अच्छा, अब आपको पता ही है एलिमिनेशन मेथड क्या कहता है कि भाई हमें बराबर करना है, चाहे तो x को कर लो चाहे तो y को। तो हम चलो y को कर लेते हैं क्योंकि आसान डिजिट है। तो इसका पांच इस पूरे से, इसका थ्री इस पूरे से, तो पांच को करो पांच से पच्चीस एक्स पाँच को करो थ्री से पंद्रह वाई, पाँच को करो सोलह से अस्सी, तीन को करो आठ से चौबीस एक्स, पाँच को करो तीन से पंद्रह वाई, ठीक है, पंद्रह को करो तीन से पैंतालीस। अब साइन तो सबके सेम है, चेंज करेंगे, ये प्लस है तो माइनस, ये माइनस है तो प्लस, ये माइनस, कट गया बच्चों। पच्चीस में चौबीस गया एक एक्स, हाँ भाई अस्सी में से ओए होए होए, आठ तीन चौबीस पचम पच्चीस, एक मिनट एक मिनट बच्चों कुछ गड़बड़ हो रही है, एक मिनट एक मिनट, नौ पच्चीस में से नौ जाएँगे तो कितने आ जाएँगे बच्चों सोलह, और यहाँ पे चालीस, चालीस माइनस पंद्रह, चालीस माइनस पंद्रह कितने होते हैं पच्चीस। सॉरी बच्चों यहाँ पे ना पंद्रह की जगह पच्चीस आएगा, ये सही कर लेना, सॉरी कुछ बच्चों का गलत आंसर आ रहा होगा भाई, सॉरी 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 मेरी मिस्टेक है। यहाँ पे पंद्रह की जगह पच्चीस आएगा तो यहाँ का पच्चीस तिया पिछहत्तर, ठीक है अब सही है, कट गया तो पच्चीस में चौबीस गया एक, अस्सी में पिछहत्तर गया पांच, एक्स की वैल्यू आई पांच। Put x in equation first. ये क्वेश्चन मैं ही बना रहा हूं तो कभी-कभी हो जाती मिस्टेक, ठीक है। अच्छा तो क्या है भाई, five x minus three y बराबर सिक्सटीन, तो फाइव एक्स की वैल्यू कितनी है फाइव माइनस थ्री वाई और ये सिक्सटीन, ये आ गया twenty five minus three y बराबर सिक्सटीन, ठीक है। तो पच्चीस प्लस का सोलह इधर आके माइनस का थ्री वाई, हाँ जी जल्दी बोलो, पच्चीस में सोलह गए नौ, थ्री वाई, थ्री यहाँ बच्चों मल्टीप्लाई कर रहा है, प्यारे बच्चों यहाँ आके डिवाइड करेगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, तो वाई की वैल्यू थ्री। कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी को नहीं? मुझे भी। तो बच्चों ये हो गया होगा, एक क्वेश्चन और ले लो फटाफट लो, आप कोई गलती नहीं होगी, टेंशन मत लो। एक भयंकर सा क्वेश्चन बना देता हूं आपके लिए, ठीक है, ये लो। अच्छा अब ले लो, मान लो six x minus seven y is equal to, is equal to nine, ठीक है, इज इक्वल टू नाइन और, अ, five x minus eight y बराबर बराबर एक। चलो भाई सॉल्व करो इसे फटाफट, जल्दी वीडियो पॉज करके सॉल्व करो।
हो गया सॉल्व? चलो मैं उम्मीद करता हूँ सभी बच्चों ने सॉल्व कर लिया होगा। तो किससे बराबर करें? एक्स वाला भाई ज्यादा आसान लग रहा है, है ना? चलो तो एक्स वाले को यहाँ और इस एक्स वाले को यहाँ, पाँच को छह से तीस एक्स, सात को पाँच से पैंतीस वाई, नौ को पाँच से पैंतालीस, छह को पाँच से तीस एक्स, आठ को छह से आठ छिक अड़, आठ छिक अड़तालीस, हाँ ठीक है भाई, छह पंजे तीस, आठ छिक अड़तालीस, हाँ, और ये छह एकम छह, ठीक है। चलो भाई तो ये हो गया माइनस, ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा माइनस। क्यों होगा? क्योंकि साइन सेम है, ठीक है। अच्छा ये तो गया कट, ये तो गया कट। हाँ भाई अड़तालीस में से पैंतीस जाएँगे कितना आएँगे जल्दी बता दो, तेरह वाई, और पैंतालीस में छह जाएगा तो कितना आएगा उनतालीस, ठीक है, मतलब थर्टी नाइन। और बच्चों ये थर्टीन यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड करेगा, तो थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन, तो y is equal to three, y is equal to three, ठीक है, y is equal to three. Now put y, put y in equation, put y in equation first, y का मान समीकरण एक में रखने पर। चलिए भाई तो क्या है six x minus seven y बराबर नाइन, ठीक है, तो six x minus seven, y की वैल्यू थ्री बराबर नाइन, तो ये सिक्स एक्स सात या इक्कीस बराबर नौ, इक्कीस वहाँ जाके प्लस हो जाएगा, इक्कीस और नौ कितने होते हैं बच्चों, तीस होते हैं। छह यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, यहाँ के क्या करेगा डिवाइड, काटेंगे पाँच, एक्स की वैल्यू पाँच। क्या सभी बच्चों को क्लियर हो गया? हाँ भाई समझ में आ रहा है, ये क्लियर हो रहा है ना? चलो अब थोड़ा सा मैं इसे अपग्रेड करूँगा क्वेश्चन को, मैं क्वेश्चन को क्या करूँगा, थोड़ा सा अपग्रेड करूँगा। तो सभी बच्चे मुझे अब कुछ थोड़े से टफ क्वेश्चनों के बारे में भी जानकारी देंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, थोड़ा से अलग लेवल पर चलते हैं हम लोग। हम्म, अब जैसे ये मान लो एक क्वेश्चन मैंने ये लिया, x अपॉन में two plus two y upon में three is equal to minus one, x minus y by three is equal to three. बताइए इसका एलिमिनेशन मेथड कैसे करेंगे? अब देख के तो आधे से ज्यादा बच्चे घबरा गए होंगे, अरे क्या दे दिया ये, हैं, क्यों डरा रहे हो? तो भाई डरने की बात नहीं है, ठीक है, क्योंकि डरने की क्या बात है, माँ दुर्गा आपके साथ है, तो भाई कोई दिक्कत ही नहीं है। अब देखो कैसे करना है। सबसे पहले आप लोगों को ये दिख रहा है ना, आप लोगों को दिख रहा है, बस सबसे पहले तो भाई क्या करो, इसको सिंपल कर लो, सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर लो। तो कैसे करेंगे प्यारे बच्चों, ठीक है, इसको इससे करेंगे थ्री एक्स, इसको इससे करेंगे फोर वाई, नीचे को नीचे से करेंगे सिक्स माइनस वन, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन, वन को इससे करेंगे three x plus four y, सिक्स को इससे करेंगे माइनस सिक्स, और आपको पता ही जब बीच में बराबर होता है तो हम उधर नहीं करते। इक्वेशन फर्स्ट आ गई प्यारे बच्चों। चलो इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन, चलो करना जरा इसको, थ्री को इससे करो थ्री एक्स, वन को इससे करो वाई, नीचे को नीचे से three, three upon one, one को इससे थ्री एक्स माइनस वाई, तीन को इससे तीन तीन नौ, इक्वेशन नंबर सेकंड। अब तो भाई काम ही खत्म हो गया, क्या करना है, सॉल्व करना है। हाँ जी, now solve equation first and second. Hindi वाले समीकरण एक व दो को हल करने पर, हल करने पर यह बात लिखनी पड़ेगी जब वर्ड प्रॉब्लम आएगा, ठीक है। तो three x plus four y बराबर माइनस सिक्स, ये था फर्स्ट इक्वेशन, और सेकंड क्या है, थ्री एक्स माइनस वाई बराबर नाइन। हाँ भाई, अब बात आती है बराबर करने की, तो भाई मैं y को भी बराबर कर सकता हूं, x को भी, लेकिन मैं ये क्या देख रहा हूं भाई, x तो पहले से ही बराबर है, तो बात ही खत्म। जब पहले से ही बराबर है तो ये माइनस प्लस का है माइनस, ये माइनस का है प्लस, और ये माइनस कट गया। चार और एक पांच वाई, ये भी माइनस ये भी माइनस, माइनस माइनस होता है प्लस, नौ और छह क्या होता है पंद्रह। हाँ भाई, पांच मल्टीप्लाई कर रहा है, यहाँ आके डिवाइड करेगा, पांच तीन पंद्रह, वाई की वैल्यू माइनस तीन, वाई की वैल्यू माइनस तीन। अब क्या करेंगे, put y in equation first, in equation first, equation first क्या है मेरे प्यारे बच्चों, three x plus four y बराबर माइनस सिक्स, फोर वाई की value minus three, three x plus minus minus चार तिया बारह, माइनस का बारह यहां आके प्लस, और ये आ गया आपका सिक्स। तो बच्चों थ्री यहां मल्टीप्लाई कर रहा था, यहां डिवाइड, कैंसिल आउट टू, तो देखो x की वैल्यू टू, y की वैल्यू माइनस थ्री। फटाफट नोट करो, फिर हम लोग और एक दो क्वेश्चन करते हैं, फिर मैं आपको होमवर्क भी दूंगा बहुत सारा। हाँ जी बच्चों, आप देख रहे होंगे आपके सामने मैंने तकरीबन ये तीन दो पाँच और हम्म, कितने हो गए, पाँच दस, दस और ये एक दो तीन चार चौदह। बच्चों मैंने आपको फोर्टीन क्वेश्चन दिए हैं और इस फोर्टीन क्वेश्चन के अंदर ना एक टाइप को छोड़ के बाकी सारे टाइप कवर हो गए हैं, ठीक है। और जब थ्री पॉइंट फाइव होगा तब वो बचा हुआ टाइप भी मैं आपको खत्म करा दूंगा, ठीक है। तो बच्चों इस टाइप के क्वेश्चन आप लोगों को प्रैक्टिस करके आना है, ठीक है। और जो हो जाए ठीक, नहीं तो भाई कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको सारे क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है। हाँ मैं इतना बता दूं, आंसर मैं सबके बताऊंगा, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि आपसे कौन-कौन से क्वेश्चन हो जाने चाहिए। पहला, दूसरा, तीसरा, ये तो पक्का हो जाना चाहिए, ये पांचवा, ये भी हो जाना चाहिए। ये अगर नहीं भी हो तो कोई दिक्कत नहीं, वैसे कोई बड़ी बात है नहीं, मल्टीप्लाई करना है बस, हो जाएगा ये भी सॉल्व, ठीक है। तो ये पाँच क्वेश्चन, ये भी हो जाना चाहिए, ये भी हो जाना चाहिए, ये भी हो जाना चाहिए, ये भी हो जाना चाहिए। इसमें अगर अटकोगे तो शायद हो सकता है, लेकिन ये भी आराम से हो जाना चाहिए, ये भी। वैसे देखो ऐसा कोई भी क्वेश्चन मैंने आपको नहीं दिया है जो आपसे ना हो, इजी है सारे के सारे क्वेश्चन, सारे हो सकते हैं आपसे, बस फिर भी अगर नहीं होगा तो एक बार मैं इन सभी क्वेश्चनों को सॉल्व करवाऊँगा, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट वगैरह जो लेना हो ले लेना बच्चों, ठीक है। और लैंडस्केप में मैंने बता रखा है पहले भी कि हमेशा वीडियो को लैंडस्केप में चलाएँ, ठीक है। और इस पूरे के पूरे कंटेंट को या तो आप चाहो तो एक बार कॉपी में लिख लो फिर सॉल्व कर लो, या स्क्रीनशॉट लेके तब कर लो, ठीक है। तो आपको मैंने दोनों ऑप्शन दे दिए हैं, ठीक है। तो अब ये कर लीजिएगा, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं और कुछ नए वर्ड प्रॉब्लम्स हम सीखेंगे एलिमिनेशन मेथड से, ठीक है। चलिए बाय।